नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो एक वीडियो ऑन डिमांड है, जो कि डिमांड आई है मिस्टर प्रांजल बोरो की तरफ से, जो कि मेरे सब्सक्राइबर हैं और वो ज़्यादातर कमेंट्स में अपनी रिक्वेस्ट को देते हैं। उनने इससे पहले भी कुछ कुछ रिक्वेस्ट दी है। तो प्रांजल जी, मैं आपको बता दूं कि आपने जो फीवर के ऊपर वीडियो मेरे से एक रिक्वेस्ट किया था वो बहुत जल्दी आएगा और अभी मैं आपकी ये रिक्वेस्ट पूरी किए दे रहा हूँ IBS के ऊपर। और अपने सारे दर्शक गणों से मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में स्पेसिफिक वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझको कमेंट करके बताएं कि आपको किस बारे में वीडियो चाहिए, आप किस बारे में जानना चाहते हैं, और मैं जल्दी से जल्दी उसको बनाने की कोशिश करूँगा। तो आज का जो वीडियो है उसका शीर्षक है irritable bowel syndrome. तो दोस्तों वीडियो में शुरू करते हैं। अब दोस्तों irritable bowel syndrome ये है क्या? ये एक ऐसी बीमारी है जो पिछले दशक में अगर नहीं बोलेंगे तो पिछले पाँच साल में बहुत फ्रिक्वेंटली आती है और ये हमको हमारे पेशेंट आके बताते हैं कि साहब मैं उस डॉक्टर साहब के पास गया था, I was suffering from some gastric and intestinal symptom and he diagnosed me as the patient of irritable bowel syndrome and he also said that you need a psychiatrist, आपको कोई मनोरो मनोचिकित्सक की ज़रूरत है रादर देन द गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट, क्योंकि एलोपैथी में IBS का कोई ट्रीटमेंट नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे IBS होता क्या है। उसके लिए हमको दूसरी स्क्रीन के ऊपर एक मिनट के लिए जाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये है IBS, है ना। ये मैंने गूगल के ऊपर जस्ट टाइप करा और जो पहला साइट आया था National Institute of Diabetes and Diabetes and Digestive and Kidney Disease, यहाँ पे लिखा है कि irritable bowel syndrome IBS। देखिए इसको irritable bowel syndrome बोलते हैं, समझिएगा। इट इज़ एंटायर, कई लोग इसको irritable bowel डिजीज बोलते हैं जबकि उनको मिसकंसेप्शन है। जो आईबीडी है that stands for the ischemic bowel disease. तो इस्चेमिक बॉवेल डिजीज जिसमें अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रॉन्स डिजीज आते हैं वो एंटायरली डिफरेंट बीमारी है। ये है irritable bowel syndrome, ठीक है ना। तो irritable bowel syndrome is a group of the symptom that occur together including the repeated pain in the abdomen, changes in your bowel movement which may be either diarrhoea और कॉन्स्टिपेशन और both. With IBS you have these symptoms without any visible sign of damage or disease in your digestive tract, ठीक है ना।
IBS is a functional gastrointestinal disorder, functional GI disorder, which doctors now call the disorder of gut-brain interaction. ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या बोल रहे हैं मॉडर्न मेडिसिन या फिर एलोपैथिक डॉक्टर इसको क्या डिक्लेयर कर रहे हैं कि ये है disorder of gut brain interaction. Gut मतलब इंटेस्टाइन और ब्रेन मतलब दिमाग, इसके बीच के इंटरेक्शन की गड़बड़ी की वजह से पैदा होता है। Are related problem which how your brain and your gut work together, कि आपके ब्रेन में और आपकी आंतों में सामंजस्य किस तरह का है ये उस पर डिपेंड करता है कि whether in the future you are going to be the patient of IBS और नॉट। देखिए अब मैं इसको आगे करूंगा इलस्ट्रेट। एज फार एज, अब चलिए हम लोग आ जाते हैं वापस से अपने मुद्दे पे। अब आपने देखा कि क्या लिखा है इसके अंदर, ये एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर कुछ गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिम्टम्स आते हैं जो कि जनरली एब्डोमिनल और स्टोमक पेन के साथ एसोसिएटेड होते हैं, और उसके साथ एक चीज जो IBS के पेशेंट का हॉलमार्क होता है that is the altered bowel movement, मतलब उसकी आंतों की चाल बड़ी अतरंगी सी होती है। देखिए अब यहाँ पे लिखा है कि that may incline towards constipation and diarrhoea both, पर जनरली हम जो IBS के पेशेंट देखते हैं वो डायरिया के केसेस होते हैं कि उनके अंदर उनको लूज मोशंस की प्रॉब्लम होती है। अब देखिए इस डेफिनेशन में साफ लिखा है कि this is the disorder of the gut and brain interaction, मतलब ब्रेन मतलब माइंड वो गट मतलब इंटेस्टाइन के बीच के अंदर जो भी तालमेल की गड़बड़ी होती है उस गड़बड़ी की वजह से ये पैदा होता है। मॉडर्न मेडिसिन्स और एलोपैथिक फील्ड को इसकी कोई भी इटियोलॉजी नहीं पता है। अगर आप गूगल करेंगे what is the aetiology of the IBS, aetiology मतलब इसके होने का कारण क्या है, तो you will never ever find anything, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा और आपको वहाँ पे इटियोलॉजी अननोन आएगी। पर इसका दोस्तों बहुत प्यारा और बहुत बढ़िया एक्सप्लेनेशन homeopathy के अंदर ऑलरेडी दे रखा था, और इस डिजीज़ के सामने आने के सैकड़ों साल पहले, आज से 400 साल पहले जब homeopathy का सृजन हुआ था, उत्पत्ति हुई थी, उसी वक्त कुछ जो मेडिसिन थी स्पेसिफिकली उन मेडिसिन के अंदर ये सिम्टम्स ऑलरेडी लिखे हुए हैं, ठीक है ना। अब देखिए क्या है ये। अब यहाँ पे हमने परिभाषा में क्या देखा कि भाई गट और ब्रेन के बीच का इंटरेक्शन गड़बड़ होना। अब देखिए ब्रेन माइंड, ब्रेन की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, माइंड की बात हो रही है कि हमारा माइंड ही हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है। अब आपको एक चीज़ अच्छे से पता है कि जो माइंड होता है, माइंड के लेवल पे जो वेरिएशन होता है, मतलब मेंटल स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा होता है एक आबादी का। मतलब आप देखिए ना कि एक आदमी होता है जो बिल्कुल कोल्ड ब्लडेड मर्डरर है, ही do the murder, और वो बिल्कुल उसको डर नहीं लगता। तो देखिए इसका माइंडसेट कैसा है।
और वहीं एक आदमी है कि वो कोई भी नई चीज़ करने जा रहा है, कोई भी नई चीज़, एकदम बिल्कुल इनोसेंट सी चीज़, उसको करने में वो घबरा रहा है। तो ये जो स्पेक्ट्रम है ना, IBS को समझने के लिए हमको ये स्पेक्ट्रम समझना पड़ेगा कि there are the group of the peoples who are mentally apprehensive. ये एप्रीहेंसिव लोग होते हैं। एप्रीहेंशन मतलब ये एंटिसिपेशन से इनको प्रॉब्लम होती है कि ये अगर कुछ एंटिसिपेट कर रहे हैं, अब आप एंटिसिपेशन मैंने बोला तो आप में से ज़्यादातर होम्योपैथी के फील्ड के लोग उस मेडिसिन को भी समझ गए होंगे जो प्रोबेबली इसके बाद इस बीमारी के लिए मैं बताना चाहूँगा। आप में से ज़्यादातर लोग सही हैं और कुछ नहीं भी। देखिए, ये जो माइंडसेट होता है IBS के पेशेंट का, इसकी फसाद की जड़ उसका माइंडसेट होता है। माइंडसेट उसका ऐसा होता है कि उसका जो मेंटल एस्पेक्ट होता है, मेंटल फ्रेम होता है, वो बड़ा ओपन सा होता है। वो अपनी दिनचर्या, अपनी ढर्रे के अंदर कोई बदलाव उसको पसंद नहीं होता। जैसे कि वो ऑफिस जाता है, ऑफिस में काम करता है, लौटते में सब्जी खरीदता है, घर आ जाता है। अगर वो इसके इस जोन में ही कंफर्टेबल है, आप मेरी बात समझिए, वो इस जोन से बाहर जाने की हिम्मत नहीं करता, हिम्मत करता भी नहीं और उसको पसंद भी नहीं है। अब वहीं पे इस आदमी को एक दिन यकायक इसके दफ्तर से बोलते हैं कि बोले यार एक्स वाई जेड मिस्टर जी, आपको जो है आपको आपका आपका आज शाम का फ्लाइट है या आपका ट्रेन है, आपको सडनली किसी टूर पे जाना है, ऑफिशियल टूर पे कंपनी की या फिर ऑफिस की तरफ से। अब इस आदमी को टेंशन होगी, क्यों? क्योंकि इसका कंफर्टेबल जोन से इसको बाहर जाना पड़ रहा है, ठीक है ना। तो ये जो है इसको बोलते हैं एंटिसिपेशन से प्रॉब्लम होना। इसको अब ये एंशियस हो जाएगा, ये इसको एंशियसनेस होगी, ठीक है ना। अच्छा, इस एंशियसनेस को और कंफर्टेबल जोन के बाहर के कई एग्जाम्पल हम देखते हैं, जैसे एग्जामिनेशन फंक। अब आप में से ज़्यादातर मेडिसिन समझ रहे होंगे कि ये इसका बेस कहाँ पे है, इस बीमारी का बेस कहाँ पे है। एग्जामिनेशन फंक कि एग्ज़ाम है, अच्छी पढ़ाई की है, पर एक फियर ऑफ फेलियर है, रिजल्ट आने के टाइम के अंदर फियर, उसको पता है वेदर यार मैं अच्छा परफॉर्म करा कि नहीं करा। कोई भी स्टेज परफॉर्मेंस के पहले का फियर कि यार मेरे को स्टेज में प्रेजेंटेशन देना है, would I be able to do it successfully और नॉट, है ना। कंपनी के लिए कहीं पे किसी डेलीगेशन को प्रेजेंटेशन देना है। अब आप समझ रहे हैं कि मैं आपको कहाँ से किस तरफ लेके जा रहा हूँ और IBS के माइंडसेट कैसा होता है IBS के पेशेंट का। ये लोग जो रहते हैं इनको एंटिसिपेटरी एंग्जाइटी होती है। ये अपने नियम के बाहर कोई भी चीज़ होगी, जैसे कि इनको फ्लाइट पकड़ना है, इनको टेंशन होगी, एयरपोर्ट पे चेक इन का टाइम है, एक घंटे पहले आना है या ढाई घंटे पहले पहुंच जाएंगे, ट्रेन पकड़ना है इनको एंग्जाइटी होगी, इनको हमेशा घबराहट होगी मेरी ट्रेन ना छूट जाए, इनको बस पकड़ना होगा एंग्जाइटी होगी। कोई भी ऐसा काम जो इनके रोज़मर्रा के नियम के बाहर का है, तो जब तक वो काम नहीं हो जाएगा उसको लेकर इतना एंटिसिपेशन रहेगा, इतनी खुजाल रहेगी इनके मन में कि अल्टीमेटली इनको लूज मोशंस लगने लगेंगे।
होता है ये एग्ज़ाम के पहले होता है कि बीवी लेबर रूम में है, she is just about to deliver a baby, और बाहर पिताजी इतना एंटिसिपेशन उनको था और इतना एंटिसिपेशन से प्रॉब्लम था कि वो जो है वो पोटी में बैठे हुए हैं। This is the mindset of patient of IBS और यही प्रॉब्लम की जड़ है। अब ये पेशेंट कैसे सही होगा? अब आपने जनरली देखा होगा कि अब एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है भाई। अब अपन आ जाते हैं, मैं आपको समझा चुका हूँ कि भाई IBS के अंदर जो दिमाग में प्रॉब्लम होती है, माइंड में प्रॉब्लम होती है, गट में नहीं। वो प्रॉब्लम ये है कि माइंड किसी भी एंटिसिपेशन में इतना ज़्यादा एंगेज्ड होता है कि वो जो पेशेंट है उस एंटिसिपेशन के अलावा कुछ सोचता नहीं है और उस वजह से इसके माइंड का कंट्रोल इसकी बॉवेल्स के ऊपर से विड्रॉ हो जाता है और इसकी बॉवेल वियर्ड मूवमेंट करने लगती है। इनको गैस ट्रैप हो जाती है, इनको फ्लैचुलेंट कोलिक होता है, कई बार इनको एकदम सडन बिल्कुल प्रेशर बनेगा, बिल्कुल लूज मोशंस होंगे, they will go to the stool for the multiple number of times. कई बार ये कॉन्स्टिपेटेड हो जाएंगे। और ये सब क्यों हो रहा है? उसके माइंडसेट की वजह से। उसका माइंडसेट इतना घबराने वाला है, बिल्कुल घई मची है, मतलब उसके अंदर बहुत बेचैनी है, किसी चीज़ को लेके बेचैनी है। वो बेचैनी है बहुत सड़ी सी बात को लेके, ये समझना पड़ेगा। IBS के पेशेंट को कोई देखिए बड़ी अगर समस्या आ रही है, बड़ा जर्क लगा है, बड़ा कोई साइकोलॉजिकल जर्क लगा है, तो उससे तो अच्छे अच्छों की हालत ये हो जाएगी। पर वो कब होगा? आपको 10-20 साल में एक बार ऐसा जर्क लगेगा और आप तब ये आप सिम्टम दोगे तो दैट इज एब्सोल्युटली नॉर्मल. पर इनको सड़ी सड़ी सी बातों से टेंशन है, सड़ी सड़ी सी बातों से ये लोग परेशान होते हैं। तो एलोपैथी में तो कोई भी इलाज नहीं है। आप गैस्ट्रोइंटेस्टिनल वाले गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट के पास जाओगे, वो आपको एक साइकेट्रिस्ट के पास रिफर कर देगा और वो पर्चे पे लिख देगा suspected case of IBS, please do the needful. Psychiatrist आपको माइंड को शांत करने के लिए ट्रैंक्विलाइजर, सेडेटिव्स वगैरह देगा, उससे कुछ होगा नहीं, क्योंकि हमारे पास हज़ारों पेशेंट आज तक आ चुके हैं और वो ये डायग्नोसिस बनवाने के बाद आए हैं कि वो साहब मेरे को उसने बोल दिया था IBS के पेशेंट हो तुम, ये मेरा केस नहीं है, आप ये साइकोलॉजिस्ट से मिलो। वो साइकोलॉजिस्ट से भी मिला, उसके बाद भी बेचारे का कुछ नहीं हुआ, हमको ही सही करना पड़ा। तो यहाँ पे सही क्या करना है? यहाँ पे सही पेट नहीं करना है, क्योंकि इनके इन्वेस्टिगेशन सारे नॉर्मल निकलते हैं, कोई भी इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी फाइंडिंग नहीं होगी, सारे इन्वेस्टिगेशन हो जाते हैं, इनकी सोनोग्राफी हो जाती है, ब्लड टेस्ट हो जाते हैं, कई बार तो एंडोस्कोपी भी करा कर आते हैं, सिग्मोइडोस्कोपी करा कर आते हैं, है ना, बेरियम स्वेलो करके एक्सरे भी करा कर आते हैं, पर सब नॉर्मल निकलता है। इनका माइंडसेट सही करना है, हमको ऐसी दवाएं देनी है जो इनकी एंटीसिपेशन और एंटीसिपेटरी एंग्जाइटी वाले फीचर को कम करें। तो दोस्तों वीडियो को बहुत लंबा ना खींचते हुए जो दो मेडिसिन है which are very good and very very effective in case of these persons are, the first one is the argentum nitricum. ये आपको 30 पोटेंसी में ले देनी है, चार चार गोली दिन भर में 3 बार। And the second medicine is the gelsemium.
ये भी आपको थर्टी पोटेंसी में देनी है, चार चार गोली दिन भर में तीन बार। और with the passage of the time आप ये समझिए, ये, ये कभी भी एक्यूट प्रॉब्लम नहीं होती। IBS is not the acute disease, this is the chronic form of the disease. क्योंकि इसका जो भेजा है वो शुरू से इसका कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनली उसका ब्रेन का सेटअप वैसा है और ये हमेशा क्रॉनिक होता है। कभी भी IBS का पेशेंट आपको एक्यूटली नहीं दिखेगा, ये सालों की प्रॉब्लम होती है और सालों तक एक्सपेरिमेंट चलते हैं from the doctor to doctor, from gastroenterologist to the psychiatrist, है ना, psychiatrist to any other doctor and then after ultimately a homeopath. तो इसके लिए आपको कई महीने इलाज करना है। मिनिमम वन मंथ के लिए आप ये अगर दवा अपने पेशेंट को देंगे या अगर आपको खुद को ये बीमारी है तो डॉक्टर की परामर्श के बाद आप ये दवाएं लेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोगों को ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखेगा अपने कंडीशन में। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो IBS के ऊपर। बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए नमस्कार।